नमस्कार बच्चों, एक बार फिर मैं अंकुर वशिष्ठ आप सभी का स्वागत करता हूं topperz hub के YouTube Channel पे। तो guys, as we discuss questions in tele our Telegram channel, ठीक है, तो आज जो हमने अभी तक Telegram Channel में अपने क्वेश्चंस डाले हैं जीएस के, उनका डिस्कशन देख लेते हैं, क्योंकि कुछ बच्चे आंसर कर पाए, कुछ बच्चे नहीं कर पाए, ठीक है, तो उनका डिस्कशन यहाँ पे कर लेते हैं अब हम कलेक्टिवली, कोई किस क्वेश्चन का क्या आंसर था विद प्रॉपर एक्सप्लेनेशन, ठीक है। चलो तो पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है वर्ल्ड्स लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज, दुनिया की सबसे लंबी माउंटेन रेंज कौन सी है? The Rockies mountains, the Andes, the Alps या द हिमालयाज। तो गाइज इसका आंसर है आपका द एंडीज माउंटेन्स, जो कि आपके साउथ अमेरिका में है। साउथ अमेरिका में कहां से कहां तक है ये? आपके वेनेजुएला से, वेनेजुएला से कहां पे है? चिली तक है ये, ठीक है, सदर्न चिली तक। अप्रोक्स जो ये है, अप्रोक्स ये इसकी जो लेंथ है अप्रोक्स बहत्तर सौ किलोमीटर की इसकी लेंथ है अप्रोक्स, ठीक है। द रॉकीज माउंटेन्स की बात कर लेते हैं तो भैया ये है आपका नॉर्थ अमेरिका में। नॉर्थ अमेरिका की अगर हम बात करते हैं कि नॉर्थ अमेरिका की सबसे लंबी माउंटेन रेंज कौन सी है, तो तब आंसर आता आपका रॉकीज माउंटेन्स, ठीक है। हिमालयाज तो आपको पता है इंडिया में है, ठीक है, सभी को पता है इंडिया में है। एल्प्स माउंटेन्स कहाँ पे है? आपके यूरोप में है, है ना। चलो दूसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दूसरा क्वेश्चन है the Mount Cook, where is Mount Cook situated? Mount Cook कहाँ पे है, जल्दी से बताओ। तो भैया माउंट कुक है हमारा कहाँ पे? हमारा कहाँ पे है? न्यूजीलैंड में, है ना। माउंट कुक कहाँ पे है हमारा? न्यूजीलैंड में। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है रोम शहर जो है किस नदी के ऊपर बसा हुआ है? रोम शहर जो है किस नदी के ऊपर बसा हुआ है? तो थेम्स, टाइबर, तिग्रिस या नाइल? तो भैया इसका आंसर है टाइबर। <clears throat> ओके, तो रोम शहर जो है किसके ऊपर बसा हुआ है? टाइबर नदी के ऊपर। अगर मैं बात करता हूं थेम्स की, तो थेम्स के ऊपर कौन सा शहर बसा हुआ है? थेम्स के ऊपर कौन सा शहर बसा हुआ है? थेम्स के ऊपर है लंदन, ठीक है, थेम्स के ऊपर है London. Tigris Baghdad, Tigris Baghdad, Tiber हो गया आपका रोम। ओके, नाइल के ऊपर कौन सा है? नाइल के ऊपर हो गया आपके साइरो, कायरो, इजिप्ट, ये शहर हो गए इसके ऊपर। ओके, ठीक है। तो भैया इस तरह के क्वेश्चंस आपके स्टैटिक स्टैटिक पोर्शन में पूछ लेता है आपके पेपर में, तो आपको ध्यान रखना है इस तरह का, इस तरह के सवालों का, इस तरह के क्वेश्चंस का। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था इस बार current affairs का, ठीक है। तो current affairs से क्वेश्चन था, who is the union minister for women and child development? जल्दी से बताओ, वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट के लिए कौन है यूनियन मिनिस्टर? तो इसका आंसर था स्मृति जुबिन ईरानी, ठीक है, स्मृति जुबिन ईरानी। ओके, ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Shanghai based new development bank, Shanghai China में वहां पे बेस्ड एक न्यू डेवलपमेंट बैंक है, has approved which countries in as its new member. Shanghai का जो न्यू डेवलपमेंट बैंक है उसने किन देशों को अपना नया मेंबर बनाया है? UAE, Uruguay, Uruguay, Philippines, Bangladesh. तो जल्दी से आंसर बताओ क्या है। तो भैया इसका आंसर है क्या? Both A and C, both A and C, UAE, Uruguay और भैया बांग्लादेश। ठीक है, शंघाई बेस्ड ये बैंक है, तो हमने इसे current affairs में भी देखा था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अगले दिन का पहला question, through which mountain pass do Indian pilgrims to visit man Mansarovar lake and Kailash mountain valley. तो ये कह रहा है किस पर्वतीय दर्रे से होकर भारतीय तीर्थयात्री मानसरोवर झील के तथा कैलाश पर्वत घाटी के दर्शन करने जाते थे? लिपू, लिपू लेक, नाथुला पास, जोजिला पास या फिर आपका बनिहाल ला पास। जल्दी से बताओ कहाँ पे। तो भैया मानसरोवर कहाँ पे आपका है? कहाँ पे? नेपाल में। ठीक है, और यहां से जाते थे आप लिपू लेक से, ठीक है, लिपू लेक से जाते थे क्योंकि जोजिला और बनिहाल कहाँ हो गया आपका? जम्मू कश्मीर में। नाथुला हो गया आपका सिक्किम में। लिपू लेक कहाँ पे आपका? लिपू लेक है आपका उत्तराखंड में। ठीक है, लिपू लेक कहाँ पे आपका? उत्तराखंड में है ये। ये दोनों हो गए आपके कश्मीर में, और ये सिक्किम नाथुला, यहीं पे तो इंडिया वर्सेस चाइना की जो लड़ाई हुई थी अभी कुछ दिन पहले, कुछ टाइम पहले इशू हुआ था, है ना, तो नाथुला पास बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे। ओके, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which river has its source near Mansarovar lake in Tibet. कह रहा है किस नदी का उद्गम मानसरोवर लेक से होता है? जल्दी से बताओ। इंडस, सतलुज, ब्रह्मपुत्रा, ब्रह्मपुत्रा इंडस, गंगा यमुना, गोदावरी कृष्णा और कावेरी। जल्दी बताओ, ज्योग्राफी में हमने पढ़ा है ना ये। देखो ये आपका मानसरोवर है, तो इसके इधर से आपकी निकल रही है कौन सी? इंडस नदी। ठीक है, इसके इधर से निकल रही है आपकी कौन सी? ब्रह्मपुत्रा, है ना, इधर से निकल रही है हमारी कौन सी? ब्रह्मपुत्रा। ओके, ठीक है, तो इसका आंसर क्या है हमारा? ब्रह्मपुत्रा एंड इंडस। ठीक है, ब्रह्मपुत्रा एंड इंडस। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the total number of latitudes? Latitudes मतलब लेटी हुई लाइंस जो हैं इस तरह से। ठीक है, तो जीरो डिग्री यहां से, यहां से ऊपर चलोगे आप नब्बे डिग्री, यहां से ऊपर चलोगे आप नब्बे डिग्री। ओके, तो नब्बे नब्बे कितना हो गया? एक सौ अस्सी। लेकिन अभी हमारी कितनी रह रही है भैया? एक और रह रही है हमारी जीरो डिग्री। तो ये तो टोटल नंबर ऑफ कितनी होगी लैटिट्यूड्स हमारी, इंक्लूडिंग इक्वेटर। अगर हम इक्वेटर को कंसीडर कर रहे हैं तो टोटल कितनी होगी? एक सौ इक्यासी। अगर इक्वेटर को हटा देते हैं तो हमारी हो जाएंगी एक सौ अस्सी। और अगर हम पोल्स को भी हटा देंगे, क्योंकि कुछ जोलॉजिस्ट के हिसाब से जो इक्वेटर है, जो हमारी अर्थ है वो कैसी है, दोनों पोल्स पे कैसी है भैया? चपटी है। तो यहाँ पे जाके क्या हो जाता है, यहाँ पे ये पॉइंट बन जाती है।
है ना। लैटिट्यूड्स पॉइंट बन जाती है जिसे कंसीडर नहीं करते। अगर आपसे बोलता है कि भैया बिना पोल के, बिना पोल्स को कंसीडर करे हो टोटल नंबर लैटिट्यूड्स कितने, तो आंसर होएगा हमारा 179। और अगर बोल देता है कि इक्वेटर लाइन को, विषुवत रेखा को हटा के कितने लैटिट्यूड्स हैं, तो आपके हो जाएंगे 180। और पोल्स को और इक्वेटर को, विषुवत रेखा को लगा के कितने हैं लैटिट्यूड्स, मतलब <clears throat> अक्षांशीय रेखाएं कितनी है, तो आंसर हो जाएगा आपका 181। ठीक है, क्लियर, ओके। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपना। क्या रहा है, the river that forms the world's largest river island Majuli. कह रहा भैया उस नदी का नाम बता दो जिसके ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा रिवर के ऊपर जो आइलैंड है जिसका नाम मजौली है, उस रिवर का नाम बता दो। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मजौली का निर्माण कौन सी नदी करती है, जल्दी से बताओ। इंडस, ब्रह्मपुत्रा, अमेज़न या नाइल। तो आंसर है इसका अमेज़न, ब्रह्मपुत्रा। ठीक है, आंसर है इसका ब्रह्मपुत्रा। ब्रह्मपुत्रा नदी है जिसके ऊपर दुनिया का सबसे बड़ा फ्रेश वाटर आइलैंड सिचुएटेड है। कहां पे है? और ये भारत में है। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। What is the line, what is the line joining the earth's north pole and south pole. क्या रहा भैया, कितना सिंपल क्वेश्चन है, स्टैटिक जीके का है। ठीक है, ये जो नॉर्थ पोल को और साउथ पोल को जोड़ने वाली रेखाएं जो हैं उन्हें क्या कहते हैं? तो हिंदी में इन्हें क्या कहते हैं? देशांतर रेखाएं। और इंग्लिश में क्या कहते हैं इन्हें? लॉन्गिट्यूड्स, है ना। इंग्लिश में क्या कहते हैं ना? लॉन्गिट्यूड्स। और ये नंबर में कितनी है? यहां से चलो 180 डिग्री और यहां से चलो 179। 179 क्यों बोल रहा हूं? क्योंकि आपकी अर्थ कैसी है? गोल है। आप इधर से घूम के आओगे, मतलब आप इधर इधर जाओगे 180 डिग्री इधर जाओगे तो इधर निकल आओगे, है ना। तो एक बार ही तो गिनोगे ना एक को, एक एक लाइन को एक बार ही तो गिनोगे भाई, ऐसे है। ठीक है, मान लो ये बॉटल है ना, बॉटल है और यहाँ वो लाइन है, ठीक है, ये ये पेन है ना मार्कर मेरा, यहाँ है। अब मैं इसे ऐसे घुमा, मैं यूं घुमा, ऐसे घूमी ये बॉटल, तो ये डिग्री तो वही है ना, एक बार ही तो काउंट करोगे ना इसे। तो एक साइड आप 179 गिनोगे, एक साइड आप 180 गिनोगे, टोटल नंबर कितने हो जाते हैं? 360। ठीक है, और ये जो लॉन्गिट्यूड्स हैं, लॉन्गिट्यूड्स हैं ये एक दूसरे के पैरेलल नहीं होती है, इक्वल होती है लेकिन लेंथ में, क्योंकि पोल टू पोल कनेक्टेड है। ओके, ठीक है, कह रहा है zero degree, zero degree latitude जो है, लाइन ऑफ इक्वेटर बोलते हैं जिसे हम, passes through which African lake, किस अफ्रीकन लेक से पास कर रही है? Lake Victoria, lake Tanganyika, lake Kariba या लेक चैड। जल्दी से आंसर बताओ, जल्दी से। तो भैया इसका आंसर आपका क्या? लेक विक्टोरिया। ठीक है, इसका आंसर क्या है आपका? Lake Victoria. और भैया ये जो है ना, ये नदी जो है, ये नदी जो है, ये सॉरी लेक जो है, झील जो है, ये अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी झील है, अफ्रीका की, अफ्रीका कॉन्टिनेंट की सबसे बड़ी है ये लेक, लार्जेस्ट लेक।
ठीक है, जो आपकी नाइल रिवर है ना, नाइल रिवर जो है सबसे ज्यादा पानी इसको यहीं से मिलता है, नाइल रिवर को। ठीक है, ओके। ये बॉर्डर बनाती है किसके साथ? केनिया के साथ बॉर्डर बनाती है ये, और तंजानिया और युगांडा का इस मेन इसके ऊपर वो है, कब्जा है। ठीक है, चलो अब देख लेते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या रहा है? ए नेबुला, नेबुला क्या है? नेबुला क्या है? नेबुला कह रहा है made up of solid space rocks formed formed at the time of big bang, made of gaseous clouds, nebula has black hole inside. कह रहा है भैया ठोस स्थान चट्टानों से बना है, बिग बैंग के समय बना है, गैसीय बादलों का एक साथ बनाया गया है, या नेबुला के अंदर एक ब्लैक होल छिपा हुआ है। जल्दी से बताओ क्या है ये। तो भैया ये जो है मेड विद गैसियस क्लाउड्स। जब हमारी, ऐसा बोला जाता है जब हमारे यूनिवर्स का निर्माण हुआ तो ऐसे बादल, जो गैसियस बादल थे भैया ऐसे बनता चला गया, और ये जब फटा तो गैलेक्सी बन गई। इस तरह की थ्योरीज हैं। ओके, तो आंसर है आपका मेड विद गैसियस क्लाउड्स। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं अपना। कह रहा है various patterns formed by stars are called. तारों के द्वारा बनने वाले विभिन्न पैटर्न क्या कहलाते हैं? जैसे हम हिंदी में बोल देते हैं ना भैया, चम्मच इस तरह से बनी हुई होती है, है ना, इस तरह से कुछ बना होता है जिसे हम सप्तऋषि बोल देते हैं, है ना, सप्तऋषि बोल देते हैं, या हम बोल देते हैं ना कि वो है भाले लेके जो खड़ा रहता है, इस तरह का कुछ पैटर्न बनता है, तो उसे क्या बोलते हैं? मिल्की वे, कॉन्स्टिलेशंस, गैलेक्सीज या सेलेस्टियल बॉडी। मिल्की वे नक्षत्र, आकाशगंगा या आकाशीय पिंड, तो इस, इसे क्या बोलते हैं? कॉन्स्टिलेशंस, नक्षत्र बोल देते हैं। ठीक है, ओके, नक्षत्र बोल देते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, river has world's biggest river basin. क्या रहा है नदी, दुनिया की सबसे बड़ी नदी बेसिन कौन सा है? दुनिया में सबसे बड़ी नदी में बेसिन कौन सा है? ठीक है, बेसिन क्या होता है कि भैया देखो कैचमेंट होता है, जैसे मान लो नदी जा रही है, ठीक है, अब नदी में कहीं से पानी आ रहा है आसपास के इलाके से, तो इसे क्या बोलते हैं? रिवर कैचमेंट। मैंने आपको बताया था ज्योग्राफी की क्लासेस में, ठीक है। और अगर इस मेन रिवर से किसी आसपास की जगह को पानी मिल रहा है तो उस एरिया को क्या बोलते थे? रिवर बेसिन। ठीक है, तो ये बोल रहा है कि दुनिया में सबसे बड़ा, दुनिया में सबसे बड़ा जो रिवर बेसिन है वो किस नदी का है? तो then your answer will be river Amazon, जो कि कहाँ पे? ब्राजील के अंदर है ना, ये साउथ अमेरिका में, अमेज़न, अमेज़न के जंगलों में है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्रू अबाउट सोलर इक्लिप्स, सूर्य ग्रहण के बारे में सही पैटर्न बताना है। तो सूर्य ग्रहण कैसे पड़ेगा यार, अब मुझे एक बात बताओ, सूर्य ग्रहण कैसे पड़ेगा? यहाँ आपका सन है, ठीक है, यहाँ आपका सन है, यहाँ आपकी अर्थ है, तो सूर्य ग्रहण कैसे पड़ेगा भैया? जब बीच में मून आ जाए, ठीक है, जब बीच में मून आ जाएगा, सन की सन सन रेज ऐसे पड़ रही है और इसके ऊपर परछाई पड़ेगी, जब अर्थ की, अर्थ के ऊपर मून की परछाई पड़ेगी तो सूरज ढक जाएगा ना, तो तभी तो बोलेंगे ना हम यार कि भैया सूर्य ग्रहण पड़ रहा है। तो सन, जब सूर्य ग्रहण होगा तो सन, बीच में मून एंड then फिर अर्थ, ठीक है। अगर मैं बात कर रहा हूं लूनार एक्लिप्स की, लूनार एक्लिप्स मतलब जब चंद्रमा ग्रहण हो रहा है, चंद्र ग्रहण हो रहा है, तो तब क्या होगा, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा मून, ठीक है, बीच में आ जाएगी आपकी अर्थ और इधर आ जाएगा सन। तो सन के थ्रू जब अर्थ से, जब अर्थ की परछाई पड़ेगी किस पे, मून पे, तो भैया मून ढक जाएगा ना यार जब, है ना, मून हमें कहाँ दिखता है यार पूरा फिर, तो उस केस में हो जाता है ये, ये पैटर्न होता है मून, अर्थ और सन का। तो अगर आपसे पूछता है कि भैया सोलर एक्लिप्स के समय, सूर्य ग्रहण के समय क्या पैटर्न रहता है, तो सोलर एक्लिप्स के समय पैटर्न रहता है सन और अर्थ के बीच में मून आ जाएगा। और अगर मैं बात करूं चंद्र ग्रहण की, तो चंद्र ग्रहण के समय पे क्या हो जाएगा, मून और सन के बीच में अर्थ आ जाएगी, ठीक है। I hope अब आप लोग कभी भी दिक्कत गलती नहीं करोगे, ठीक है। तो गाइज ये थे हमारे आज के पंद्रह क्वेश्चन, अभी तक के इस वीक के तक के पंद्रह क्वेश्चन जो हमने जीएस के डिस्कस करे हैं। इसी तरह हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर लो और Telegram Channel पे बने रहो, वहां पे डेली अमेजिंग क्वेश्चंस हम शेयर करते हैं और जिनका डिस्कशन होता है फिर यहाँ यूट्यूब के ऊपर, ठीक है। हमारे Telegram Channel का नाम है topperz hub, ठीक है, ओके। Telegram Channel का नाम है हमारे topperz hub, और हमारे यूट्यूब को भी सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, शेयर कर लो। आपको topperz hub चैनल के ऊपर अच्छा अच्छा कंटेंट मिलेगा जिससे आपकी एग्जाम में मदद होगी। तो thank you so much guys, मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, टाटा, बाय बाय।